प्रश्न चार क, आकृति में कितने वर्ग हैं? ख, आकृति में कितने आयत हैं? तो पहले क हल कर लेते हैं, आकृति में कितने वर्ग हैं? तो वर्ग तो वर्ग किसको कहते हैं? जिसका चारों भुजा क्या हो, बराबर हो। जैसे देखिए दो सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, तो ये हो गया एक वर्ग, ठीक है, जिसका कि चारों भुजा दो सेंटीमीटर है। एक वर्ग हो गया ये वाला चार सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, यानी ये भी चार सेंटीमीटर है, ये भी चार सेंटीमीटर है, ये भी चार सेंटीमीटर है और ये भी चार सेंटीमीटर है। तो दो वर्ग तो मिल गया इस आकृति में। तीसरा वर्ग ये देखिए, ये पूरा है छः सेंटीमीटर, यहाँ पे लिखा हुआ है, ये भी पूरा है छः सेंटीमीटर, ये भी पूरा है छः सेंटीमीटर और ये भी है छः सेंटीमीटर। तो तीन वर्ग है इस आकृति में। तो क का उत्तर होगा तीन और ख का उत्तर होगा आकृति में कितने आयत हैं? तो आयत तो आयत का आमने सामने वाला भुजा बराबर होता है, ठीक है। तो जैसे ये हो गया चार सेंटीमीटर, ठीक है, ये भी हो गया चार सेंटीमीटर, क्योंकि ये पूरा है छः सेंटीमीटर, तो छः में से दो गया तो इतना चार होगा, यहाँ से यहाँ तक चार होगा, और ये भी हो गया चार, तो चार चार, और ये हो गया दो और ये हो गया दो, तो आमने सामने वाली भुजा बराबर होता है आयत में, तो एक आयत तो मिल गया। दूसरा आयत देखिए ये वाला, ये पूरा हो गया छः, ये हो गया दो, ये भी हो गया दो और ये हो गया छः, तो दो आयत आयत मिल गया है, ठीक है। तीसरा आयत ये देखिए, ये है छः, इतना हो गया चार, ये है छः और ये है चार, ये हो गया, तो तीन आयत मिल चुका है। तो फिर से गिन लेते हैं आकृति में कितने आयत हैं। तो एक देखिए यहाँ से यहाँ तक आयत में आमने सामने वाली भुजा बराबर होता है, तो ये भुजा और ये भुजा बराबर है, ये भुजा और ये भुजा बराबर है, तो एक आयत तो मिल गया है। दूसरा देखिए यहाँ से यहाँ तक, फिर ये ये वाला देखिए यहाँ से यहाँ तक चार, इधर भी चार है क्योंकि छः में से दो गया चार, ये दो है, ये भी दो है, तो दो आयत तो इसी में मिल गया। अब इसमें देखिए एक हो गया तीसरा आयत, यहाँ से ये पूरा, चौथा आयत यहाँ से यहाँ, चार आयत मिल गया है। पांचवा आयत ये वाला पूरा बड़ा वाला, ठीक है, क्योंकि ये चार है, ये भी चार है, ये छः है, ये भी छः है, तो पांच आयत मिल गया है। छठा आयत ये देखिए छोटा वाला, तो इसमें पांच आयत है, ठीक है। फिर से गिन लेते हैं। एक आयत हो गया ये वाला, देखिए ये एक आयत हो गया यहाँ से यहाँ तक, ये दो आयत, तीन हो गया ये वाला, चौथा हो गया ये, ठीक है, और पांचवा हो गया ये। पांच आयत है इसमें। निम्नांकित आकृतियों में आयत को चुनें।